Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Good morning all of you. मैं आपका हमारे चैनल Kautilya Study Zone में स्वागत करता हूं। आज से हम हरियाणा सामान्य ज्ञान की एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हम टॉपिक वाइज हरियाणा सामान्य ज्ञान को कवर करेंगे। जिसमें पहली क्लास में हम हरियाणा सामान्य ज्ञान का एक ओवरव्यू लेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि हरियाणा का गठन कब हुआ। तो हरियाणा का गठन हुआ 1 नवंबर 1966 को। और जब हरियाणा का गठन हुआ 1 नवंबर 1966 को, तब हरियाणा में 7 जिले थे। तो 7 जिले में अम्बाला, गुड़गांव, करनाल, हिसार, जींद, महेंद्रगढ़ और रोहतक, ये 7 जिले हरियाणा में शामिल थे। और इन 7 को याद करने के लिए जो शॉर्ट ट्रिक है वो देखिए, घर जी एच ए आर, घर जे के, घर जे के में। तो जी से क्या बन जाएगा आपका गुड़गांव, एच से क्या बनेगा हिसार, ए से अम्बाला, आर से रोहतक, जे से जींद और के से करनाल। ये आपके 7 जिले जब हरियाणा बना 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को, तब हरियाणा में ये 7 जिले शामिल थे। उसके बाद हम बात करें कि हरियाणा में कौन सा जिला कब कब बनाया गया। तो हम बात करें कि 8वां जिला, क्योंकि 7 जिले जब हरियाणा बना तब 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को तब थे, और 8वां जिला भिवानी को बनाया गया 22 दिसंबर 1972 को, और उस टाइम पे मुख्यमंत्री कौन थे? चौधरी बंसीलाल जी। उसके बाद जो 9वां जिला है वो सोनीपत बनाया गया, वो भी 22 दिसंबर 1972 को ही चौधरी बंसीलाल जी के टाइम पे। उसके बाद टेंथ पे आएगा कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र को 23 जनवरी 1973 को बनाया गया बंसीलाल जी के टाइम पे। उसके बाद 11वें नंबर पे सिरसा 26 अगस्त 1973 को, और उस टाइम पे मुख्यमंत्री थे चौधरी बंसीलाल जी। उसके बाद हम बात करें कि 12वें नंबर पे फरीदाबाद को 2 अगस्त 1979 को भजनलाल जी के टाइम पे। 13 नंबर पे कैथल को, 13 पे कैथल को 1 नवंबर 1989 को चौधरी देवीलाल जी के टाइम पे, और पानीपत को भी 1 नवंबर 1989, रेवाड़ी को भी 1 नवंबर 1989 को देवीलाल जी के टाइम पे। उसके बाद हम बात करेंगे 16 नंबर पे यमुनानगर को 1 नवंबर 1989 को ही देवीलाल जी के टाइम पे। तो ये आपके 4 जिले।
थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन और सिक्सटीन पे कैथल को, पानीपत को, रेवाड़ी को और यमुनानगर को, चारों को एक नवंबर नाइनटीन एटी नाइन को बनाया गया। उसके बाद हम बात करें सेवनटीन, सेवनटीन पे क्या होगा, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को पंचकुला को बनाया गया भजन लाल जी के टाइम पे। एटीन नंबर पे फतेहाबाद को पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को बंसीलाल जी के टाइम पे। फिर झज्जर को पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सतानवे को बंसीलाल जी के टाइम पे ही। फिर हम बात करेंगे मेवात को चार अप्रैल दो हज़ार पाँच को भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के टाइम पे बनाया गया। फिर हम बात करेंगे पलवल, पलवल को तेरह अगस्त दो हज़ार आठ भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के टाइम पे। उसके बाद हम बात करेंगे चरखी दादरी जो कि हरियाणा का बाईसवां जिला बना सोलह नवंबर दो हज़ार सोलह को मनोहर लाल खट्टर जी के टाइम पे बनाया गया। तो सबसे लेटेस्ट में कौन सा बनाया गया, बाईसवें नंबर का चरखी दादरी को सोलह नवंबर दो हज़ार सोलह को। फिर हम देखते हैं कि हरियाणा में सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद, भिवानी, कैथल, कुरुक्षेत्र, ये देखिए इधर अम्बाला, यमुनानगर, पंचकुला, करनाल, पानीपत, जींद, रोहतक, सोनीपत, भिवानी, चरखी दादरी, झज्जर, गुड़गांव, फरीदाबाद, पलवल, नूह, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, ये सारे के सारे हरियाणा के ज़िले। इसके बाद हम बात करेंगे जो हमारे पड़ोसी राज्य हैं उनकी सीमा से कौन-कौन से ज़िले लगते हैं। तो सबसे पहले हम बात करें हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश से हरियाणा के तीन ज़िले लगते हैं, जिसमें अम्बाला, यमुनानगर और पंचकुला। उसके बाद हम बात करेंगे राजस्थान से। राजस्थान से हरियाणा के सात ज़िले लगते हैं, सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, भिवानी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और मेवात। फिर हम बात करें पंजाब। पंजाब से भी सात ज़िले लगते हैं, सिरसा, फतेहाबाद, जींद, कैथल, कुरुक्षेत्र, अम्बाला और पंचकुला। उत्तर प्रदेश, उत्तर, उत्तर प्रदेश से छः ज़िले यमुनानगर, करनाल, पानीपत, सोनीपत, फरीदाबाद और पलवल लगते हैं। उसके बाद हम बात करेंगे उत्तराखंड से। उत्तराखंड से सिर्फ एक ज़िला यमुनानगर लगता है।
फिर हम बात करें कि हरियाणा में डिवीज़न कितनी है, तो हरियाणा में डिवीज़न कितनी हो जाएगी? 6। अम्बाला, फरीदाबाद, गुरुग्राम, हिसार, रोहतक और करनाल। अम्बाला डिवीज़न में कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे? अम्बाला, कुरुक्षेत्र, पंचकुला और यमुनानगर। उसके बाद हम बात करेंगे फरीदाबाद। फरीदाबाद डिवीज़न में फरीदाबाद, पलवल और नूह डिस्ट्रिक्ट शामिल है। गुरुग्राम में गुरुग्राम, महेंद्रगढ़ और रेवाड़ी को शामिल किया गया है। हिसार जो डिवीज़न है उसके अंदर फतेहाबाद, जींद, हिसार और सिरसा डिस्ट्रिक्ट शामिल है। हम बात करेंगे रोहतक। रोहतक में रोहतक में झज्जर, चरखी दादरी, रोहतक, सोनीपत और भिवानी। तो सबसे ज़्यादा किस डिवीज़न में डिस्ट्रिक्ट है? तो रोहतक डिवीज़न के अंदर सबसे ज़्यादा डिस्ट्रिक्ट शामिल है। उसके बाद अगर हम देखते हैं तो डिवीज़न कितनी है हरियाणा में? 6। और डिस्ट्रिक्ट कितनी है? 22। सब डिवीज़न 72, जो अब कितनी हो गई है? 73। जो तहसील अगर हम बात करें तो तहसील 93। सब तहसील कितनी है हरियाणा में? 50। और जो ब्लॉक हैं वो 140। और जो सिटीज़ एंड टाउन्स की अगर हम बात करें तो 154। विलेजेस की बात करें तो इस ये थे 6841, जो अब कितने हो गए हैं? 7356। और जो अगर पंचायत की बात करें तो पंचायत है 6212। फिर हम बात करते हैं कि POLICE रेंज। POLICE रेंज के अंदर अम्बाला, हिसार, करनाल, रेवाड़ी और रोहतक। जो अम्बाला है इसके अंदर अम्बाला, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र डिस्ट्रिक्ट। हिसार के अंदर हिसार, हांसी, फतेहाबाद, सिरसा और जींद, ये POLICE डिस्ट्रिक्ट शामिल किए गए हैं। करनाल, करनाल के अंदर करनाल, पानीपत और कैथल। रेवाड़ी के अंदर रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, पलवल और नूह, ये शामिल किए गए हैं। रोहतक के अंदर रोहतक, झज्जर, सोनीपत, भिवानी और चरखी दादरी। और अगर हम बात करें कि मानेसर, मानेसर को भी एक POLICE डिस्ट्रिक्ट बनाया गया है, जैसे कि हांसी है, हांसी और मानेसर, ये दो क्या हो जाएंगे? POLICE district. फिर अगर हम बात करते हैं हरियाणा के क्षेत्रफल और जनसंख्या के बारे में, तो हरियाणा का क्षेत्रफल कितना है? क्षेत्रफल कितना हो जाएगा हरियाणा का? 44,212 वर्ग किलोमीटर। और अगर कुल जनसंख्या की बात करें हरियाणा की तो ये हो जाएगी आपकी 2,53,51,462, जिसमें से पुरुष जनसंख्या कितनी हो जाएगी? 1,34,94,734। और महिला जनसंख्या हो जाएगी एक करोड़।
अठारह लाख छप्पन हज़ार सात सौ अट्ठाईस। और अगर हम बात करें ग्रामीण और शहरी जनसंख्या की, तो ग्रामीण जनसंख्या तो हो जाएगी आपकी एक करोड़ पैंसठ लाख नौ हज़ार तीन सौ उनसठ और ये टोटल कितनी हो जाएगी? पैंसठ दशमलव एक दो प्रतिशत। और जो शहरी जनसंख्या है अगर उसकी हम बात करें तो ये हो जाएगी आपकी अट्ठासी लाख बयालीस हज़ार एक सौ तीन और ये हो जाएगी चौंतीस दशमलव आठ आठ प्रतिशत जो कुल जनसंख्या है उसमें से। और फिर हम बात करेंगे जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व कितना हो जाएगा? पाँच सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर, यानी पाँच सौ तिहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और जिसमें ग्रामीण का कितना हो जाएगा? तीन सौ इक्यानवे और शहरी का कितना हो जाएगा? चार हज़ार चार सौ पचहत्तर व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। साक्षरता दर की बात करें, साक्षरता दर हो जाएगी पिचहत्तर दशमलव छः प्रतिशत, जिसमें पुरुष साक्षरता दर हो जाएगी चौरासी दशमलव एक प्रतिशत और महिला साक्षरता दर हो जाएगी पैंसठ दशमलव नौ चार प्रतिशत। और ग्रामीण और शहरी साक्षरता की बात करें तो ग्रामीण साक्षरता हो जाएगी इकहत्तर दशमलव चार प्रतिशत और शहरी साक्षरता हो जाएगी तिरासी दशमलव एक प्रतिशत। अगर जो भारत की कुल जनसंख्या है उसके अंदर अगर राज्य की जनसंख्या का प्रतिशत देखें हम तो ये हो जाएगा दो दशमलव जीरो नौ प्रतिशत। और क्षेत्रफल का अगर देखें कि भारत का जो कुल क्षेत्रफल है उसकी तुलना अगर हम अपने हरियाणा के क्षेत्रफल से करें तो ये हो जाएगा आपका एक दशमलव तीन चार प्रतिशत। जनसंख्या हो जाएगी दो दशमलव जीरो नौ प्रतिशत और क्षेत्रफल हो जाएगा एक दशमलव तीन चार प्रतिशत। अब हम अलग अलग देख लेते हैं सारा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्षेत्रफल की। तो अगर क्षेत्रफल की बात करें तो भारत का क्षेत्रफल अगर हम देखते हैं, अगर भारत के क्षेत्रफल की बात हम करें तो भारत का क्षेत्रफल हो जाएगा बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर और हरियाणा का हो जाएगा आपका चौवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। और अगर भारत के क्षेत्रफल से इसकी तुलना करें तो भारत में जो इसका स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि से, तो ये स्थान आ जाएगा आपका इक्कीसवां। और हरियाणा में अगर हम बात करें कि सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला, तो सबसे अधिक क्षेत्रफल वाला जिला हरियाणा के अंदर कौन सा हो जाएगा? सिरसा। और सबसे कम, अगर सबसे कम क्षेत्रफल वाला पूछते हैं तो ये हो जाएगा आपका फरीदाबाद। फिर हम बात करते हैं कि जनसंख्या, तो जनसंख्या देखें तो ये हरियाणा में कौन सी जनगणना थी? पांचवी जनगणना। तो जनगणना हर दस साल बाद में होती है, तो हरियाणा की जनगणना ये कौन से नंबर की हो जाएगी? पांचवी जनगणना हो जाएगी जो दो हज़ार ग्यारह में हुई। और दो हज़ार ग्यारह के आंकड़ों के अनुसार अगर हम भारत की जनसंख्या का भारत की जनसंख्या को देखें तो भारत की जनसंख्या एक अरब इक्कीस करोड़, यानी लगभग एक सौ इक्कीस करोड़, यानी एक अरब इक्कीस करोड़ के करीब करीब भारत की जनसंख्या थी। और हरियाणा की जनसंख्या अगर बात करें तो वो थी दो करोड़ तिरपन लाख इक्यावन हज़ार चार सौ बासठ। और भारत में अगर जनसंख्या की दृष्टि से स्थान देखें हरियाणा का तो स्थान हो जाएगा हरियाणा का अठारहवां। और अगर प्रतिशत में देखें कि भारत की कुल जनसंख्या, जैसे 121 करोड़ कुल जनसंख्या भारत की है, अगर उसमें से हरियाणा का भाग देखें तो हरियाणा का भाग हो जाएगा दो दशमलव जीरो नौ प्रतिशत। और अगर हरियाणा में बात करें कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है तो सबसे अधिक जनसंख्या वाला जिला हो जाएगा आपका फरीदाबाद। और सबसे कम जनसंख्या वाला, अगर सबसे कम जनसंख्या का देखें तो सबसे कम जनसंख्या हो जाएगी आपकी पंचकुला की। इसके बाद हम बात करेंगे लिंगानुपात। लिंगानुपात अगर हम भारत का देखें तो भारत का लिंगानुपात कितना हो जाएगा, नौ सौ तैंतालीस, नाइन हंड्रेड फोर्टी थ्री। और लिंगानुपात क्या होगा, एक हज़ार पुरुष पे महिलाओं की संख्या, तो भारत में कितना हो जाएगा नौ सौ तैंतालीस। और अगर हरियाणा का देखें तो ये हो जाएगा एट हंड्रेड सेवेंटी नाइन, जो कि भारत में सबसे कम है। और भारत में स्थान कौन सा हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, यानी लास्ट, सबसे कम हरियाणा का ही लिंगानुपात है। और अगर हरियाणा में बात करें कि सबसे अधिक लिंगानुपात वाला जिला, अगर जिलों की बात करें हरियाणा में तो जिला सबसे अधिक लिंगानुपात में कौन सा आ जाएगा, मेवात। और सबसे कम लिंगानुपात वाला अगर जिला देखें तो वो हो जाएगा आपका गुरुग्राम। उसके बाद हम बात करते हैं कि जनसंख्या घनत्व। जनसंख्या घनत्व अगर हम भारत का देखें और जनसंख्या घनत्व में भारत का जनसंख्या घनत्व भारत का कितना है, 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यानी एक वर्ग किलोमीटर के अंदर जितने लोग रहते हैं वो क्या हो जाएगा जनसंख्या घनत्व, जो भारत का कितना है तीन सौ बयासी। और अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा का कितना आ जाएगा 573, 573 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। और भारत में अगर देखें कि हरियाणा का कौन सा स्थान है जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से, तो ये हो जाएगा आपका पांचवा। और हरियाणा में अगर जिले देखें कि सबसे अधिक जनसंख्या वाला जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो ये हो जाएगा आपका फरीदाबाद। और सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला देखें तो सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा हो जाएगा आपका सिरसा। उसके बाद हम बात करते हैं साक्षरता दर की। अगर साक्षरता दर देखें तो भारत की साक्षरता दर है चौहत्तर दशमलव जीरो चार प्रतिशत और हरियाणा की कितनी है पिचहत्तर दशमलव छः प्रतिशत। और भारत के अंदर अगर हरियाणा का स्थान देखें साक्षरता दर की दृष्टि से तो यह आपका आ जाएगा फिफ्टीन यानी पंद्रहवां। और हरियाणा में बात करें कि सबसे अधिक साक्षरता दर वाला जिला कौन सा आ जाएगा आपका गुरुग्राम, और सबसे कम साक्षरता दर वाला जिला हो जाएगा मेवात।
अलग अलग बात करें तो सबसे अधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जिला रेवाड़ी, तो रेवाड़ी की पुरुष जो साक्षरता दर है वो है बानवे दशमलव नौ प्रतिशत। और सबसे कम पुरुष साक्षरता दर वाला जिला मेवात। और अगर महिला की बात करें तो महिला में जो साक्षरता दर है वो है गुरुग्राम की सबसे ज़्यादा, और सबसे कम किसकी आ जाएगी आपकी मेवात की। उसके बाद अगर हम हरियाणा का देखते हैं कि राजकीय पक्षी, तो राजकीय पक्षी कौन सा हो जाएगा? काला तीतर, जिसको क्या बोलते हैं? ब्लैक फ्रैंकोलिन भी बोलते हैं। और राजकीय पशु की बात करें तो राजकीय पशु आ जाएगा काला हिरण, जिसको बोलते हैं ब्लैक बक। राजकीय खेल की हम बात करें तो वो हो जाएगा कुश्ती। राजकीय वृक्ष की बात करें तो ये आ जाएगा पीपल। राजकीय फूल, राजकीय फूल आपका आ जाएगा कमल। और राजकीय भाषा तो ये हिंदी। अगर हरियाणा बात करें कि प्रथम हिंदी कवि, प्रथम हिंदी कवि कौन हो जाएगा? चौरंगीनाथ। और कांग्रेस आंदोलन के प्रथम सत्याग्रही, अगर प्रथम सत्याग्रही पूछते हैं तो ये हो जाएगा बाब, बाबू मुरलीधर। उसके बाद हम बात करेंगे हरियाणा केसरी, तो हरियाणा केसरी कौन है? पंडित नेकीराम शर्मा। हरियाणा का लौह पुरुष, लौह पुरुष किसे कहा जाता है? चौधरी बंसीलाल जी को। हरियाणा के प्रथम राज्य कवि, प्रथम राज्य कवि किन्हें माना जाता है? उदयभान हंस को। और हरियाणा का जो सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार है वो है सूर सम्मान। सूर सम्मान है वो हरियाणा का सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार है। और हरियाणा का जो सर्वोच्च खेल पुरस्कार है वो है भीम पुरस्कार। और हरियाणा का अगर शिक्षा के क्षेत्र में सर्वोच्च शिक्षा पुरस्कार देखें तो आ जाएगा आपका राज्य राज्य शिक्षा पुरस्कार। हरियाणा का सर्वोच्च उद्योग पुरस्कार तो ये आ जाएगा मुख्यमंत्री रत्न पुरस्कार। प्रथम फिल्म की अगर हम बात करें हरियाणा की तो ये आ जाएगी हरफूल सिंह जाट जुलानी, ये प्रथम फिल्म। और प्रथम उपन्यास की बात करें तो झाड़ू फिरी, ये हरियाणा का प्रथम उपन्यास हो जाएगा। पहले राजकवि की बात करें तो ये आ जाएगा उदयभान हंस। प्रथम मुख्यमंत्री देखें जब हरियाणा बना तो सबसे पहले मुख्यमंत्री कौन बने? भगवत दयाल शर्मा। प्रथम राज्यपाल, प्रथम राज्यपाल श्री धर्मवीर जी। और प्रथम लोकायुक्त की अगर हम बात करते हैं तो ये हो जाएंगे आपके प्रीतम पाल सिंह। उसके बाद हम बात करते हैं हरियाणा विधानसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष। अगर प्रथम महिला अध्यक्ष देखें तो ये आ जाएगी सन्नो देवी। और हरियाणा विधानसभा की प्रथम पुरुष अध्यक्ष, अगर हरियाणा विधानसभा का प्रथम पुरुष अध्यक्ष देखें तो ये आ जाएंगे राव वीरेंद्र सिंह। प्रथम महिला पर्वतारोही हरियाणा से कौन? संतोष यादव। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला तो ये आ जाएंगी आपकी कल्पना चावला।
हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश, प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? श्री रामलाल जी। तो आज हमने हरियाणा जो सामान्य ज्ञान की एक टॉपिक वाइज जो एक सीरीज स्टार्ट की है, उसमें आज हमने हरियाणा का, हरियाणा सामान्य ज्ञान का एक ओवरव्यू सा लिया है। इसके बाद हम हरियाणा कैसे बना उस टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। THANKS for watching video. अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.